नमस्कार दोस्तों, genuine electrician में आपका स्वागत है। आज की video main apko बहुत ही बेस्ट आइडिया बोलने वाला हूं, तो वीडियो को ध्यान से देखिए। कुछ जगह पे घर के ओनर्स सज्जा जब डालते हैं उस टाइम पे हमें इन्फॉर्म नहीं करते हैं। जैसे कि ये ड्रेसिंग रूम है, यहाँ पे सज्जा जब डाले थे उस उन्होंने मुझे कॉल ही नहीं किए हैं। अभी यहाँ पे लाइट पॉइंट चाहिए बोल रहे हैं। ऐसे ही कुछ पॉइंट्स इस घर में है, वहाँ पे मैं पाइपलाइन तो नहीं डालूंगा, मगर एक बहुत ही आसान तरीका बोलूँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये पूजा रूम के पास भी यहाँ पे एक पॉइंट डालना है, ये ओपन किचन है, यहाँ पे भी एक पॉइंट लगाना है। तो दीवार में जब पाइपलाइन डालते हैं उसी टाइम पे जहाँ पे पॉइंट लगाना है उधर पौन इंच का पाइप छोड़ दिया हूँ और यहाँ पे जो सज्जा है उसे प्लास्टरिंग होने के बाद कट करना है, ये ज़रूर याद रखिए। यहाँ पे इस घर में जहाँ पे भी मैंने कटिंग किया हूँ प्लास्टरिंग होने के बाद ही किया हूँ, ठीक है। तो इसका सेंटर पॉइंट निकाल के यहाँ पे मैंने मार्क कर लिया है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं पौन इंच का केसिंग मैं ड्रिल मार के लगा दूंगा। यहाँ पे जब लाइट पॉइंट लगाऊंगा तो उसे उस जो कवर रहता है उसे ड्रिल करके ये जो सेंटर पॉइंट निकाला हो उससे थोड़ा ज़्यादा रख के मैं वायर इस तरीके से इसमें रख दूंगा और ये केसिंग भी लगाऊंगा, ठीक है। केसिंग लगाने के बाद आप देख सकते हैं जहाँ पे सज्जा है उसके अंदर ही जा चुका है पूरा केसिंग, सज्जा के बाहर बिल्कुल भी नहीं आएगा। आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, ये देखिए सेम टू सेम जितना भी यहाँ पे पॉइंट्स है लगाने के, ऐसे ही इसी तरीके से मैं कंप्लीट कर लूँगा। ये देखिए ये किचन का पॉइंट है, यहाँ पे सिर्फ एक पॉइंट चाहिए था। जो किचन का छोटा सा प्लेटफॉर्म आया है ये देखिए, इसका सेंटर निकाल के यहाँ पे एक लाइट पॉइंट लिया हूँ मैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट स्लैब के ऊपर ओपन एरिया है, उस ओपन एरिया में कुछ फंक्शन वगैरह करने के लिए यहाँ पे भी चार पॉइंट्स चाहिए थे, ऐसा कस्टमर कहा था। मैं उनको एक्सप्लेन करके सिर्फ तीन पॉइंट का ही यहाँ पे केसिंग मार के कंप्लीट कर चुका हूँ ऑलरेडी। करने के बाद में मैं वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि मैं अकेला काम किया था। यहाँ पे पूरा मेजरमेंट लेके ही मैं तीन पॉइंट्स लिया हूँ, ठीक है। यहाँ पे एक बात ज़रूर याद रखिए, वायरिंग बहुत ही बेस्ट तरीके से करना पड़ेगा क्योंकि बाद में वायर निकाल नहीं पाओगे आप, ठीक है। तो प्लास्टिंग कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो सिर्फ वायर ही दिख रहा है। यहाँ पे लप्पम कंप्लीट होने के बाद, कलरिंग करने के बाद कुछ भी नहीं दिखेगा, ठीक है। तो ये देखिए ये ड्रेसिंग रूम का पॉइंट है। नेक्स्ट मैं आपको यहाँ पे किचन का पॉइंट दिखाऊंगा। यहाँ पे भी प्लास्टरिंग कंप्लीट हो चुका है, ये देखिए। और यहाँ पे नेक्स्ट पूजा रूम का भी कंप्लीट हो चुका है। ये video main apko idea कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट्स में बोलिए। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you.